देख रहे हैं आज हम कोट में हैं और हमारे साथ युवा अधिवक्ता साथी हैं इनसे बात करेंगे कि वकालत का क्या अनुभाव रहता है और बहुत सारे जो युवा अधिवक्ता लेलबी करने के बाद आते हैं प्रारेजिस्टेशन कराके उनके मन में रहता है कि हम वकालत क करने जाएंगे और कितना कमा पाएंगे खर्च कितना निकाल पाएंगे इन सब विश्व का हम प्रस्न जो युवा धिवक्ता हैं इनसे बातचीत करके आपको बताएंगे और जो सच्चाई है आप देख लेंगे कोड का क्या है और यह हम लोग लाइबरेरी में बैठें देख सब्सक्राइब बताएंगे व कितने वर्स होगे आपको लगभग दएड़ वर्स कितने होती है कितना वकिल कमा पाता है तो आपको बतादो कि अधिवक्ता दो परकार क्यों होते हैं एक सरकारी अधिवक्ता प्राइबेट अधिवक्ता कि सरकारी वकील जो अधिकारी होते हैं उनको बोला जाता है वो प्राइबेट अधिवक्ता होते हैं अपना खुद का प्रैक्टिस करते हैं वो है बताए कि मतलब समाने एक युगा अधिवक्ता होता है उसके मन में रहता ह कि हम practice करेंगे खर्च निकल पायेगा कि नया निकल पायेगा तो इस समस्याँ से आप कैसे निपड़ते शुरू मों के 2-4,5 सल मन में भहुत थी शंकार है कि क्या होगा कैसे होगा कैसे खर्च निकलेगा कैसे क्या स्वोर्थ है काफी दिख्कत होता है शुरूआत हैं यह पूछा अधिवकता कितना कमाता है तो को यह माधार कोwsot आधि तो अभ्य होजाएगा तब तक उसऊ ARM रहेगा कम से कम दसवर्स होने चाहिए तो आप बताइए मतलब कुछ अनुभाव है कि खार्चा कितना निकल जाता होगा एक युवाधिवक्ता को सो दो सब जो निकल जाएगा आने जाने का जो भड़ा बस वहीं निकलेगा इससे जादे कुछ नहीं होगा शुरुवाती दिनों में मैं अपना बता रहा हूं कि मैं जब पहली बार आया तो कम से कम 15-20 दिन तक एक चोवनी नहीं मिला इसी तरह भड़कते रहते थे यहाँ व वह है फिर 15-20 दिनों के बाद कहीं से 50 सुप्या मिल गया बड़ा खुसी हुआ हमको कि चलो तो कुछ उसके बाद धिरे-धिरे मन लगने लगा अपना आने जाने का खर्चा त्यल का खर्चा निकल जाता था फिर अपना उसी तरह चल रहा है अब मन लग रहा है धिरे-धिर जिस तरह से अपना इनकम बढ़ रहा है उस तरह से मन लग रहा है सुरवाती दिनों में लगेगा कि नई कैसे बना जाता है वकील बनने के लिए सबसे पहले तो आपको लेल्वी की डिगरी हासिल करनी होगी जो की ग्रेजुएशन के बाद या बी-इउल्वी के दौर लगबग कितने साल लग जाता है लेलबी कम्प्लिट करने में तीन वर्स उसके बाद क्या प्रक्रिया कर लेने के बाद रुट्रों होने के बाद फिरमा डीस्टिकम कर सकते हैं फिर उसके बाद ऑल इंडिया बारे drive nord एक परिच्छा कंड़क्ट होती है उसको क्लियर करना पड़ता है तो मतलब अभी आप कोट में किसी न्याले के सामने प्रस्तुत हो तो कुछ डर अंदर से घबड़ाट वगरा होता है क्या हलका पुलका होता है लेखें आदद बन गया है आपको मतलब शुरुवाती दिनों में तो कुछ दिकत हुआ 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 पहला दिन कोई यूआ धिवपता आया कोट में गया सिनियर साब कर दिये कि जाओ डेट लेके आओ ऐसा जब होता है तो उस समय कुछ घबडाहट होता है ऐसा फिलिंग फर्स टाइम हुआ था देन अभी नहीं पहली बार हुआ था पहली बार दिकत समस्या होता है किसी जैज साहब के सामने जाएंगे इसके बार धीरे धीर आदत बन जाता है आप डेली जाने लगेंगे काफी अनुबाव अ अब लगी भी ऊंडिवे felt कि कंद करता है कि उसमें क्या धाराएं हैं यूगा दिवक्ताओं के लिए कुछ सरकार के तरफ से भी है क्या पूशाहन राशी है जो अपने मेहनतہ से कमा सकते हैं वही कमाईंगे जो आपने मेहनतर कमा गन रही है कोई प्षाहन राशी नहीं है तो इस चीज को समझने के लिए सबसे पैर बहुद किसी अच्छे senior के पास जाना होगा और senior भी अगर आपके अच्छे रहेंगे तो आपको चीजों चीजयों को समझने में असानी होगी और आपका सहयोग भी करेंगे किसी किसी जीनियूर को काफी दिख़त हो जाता है अच्छे नहीं मिलते हैं कई सा कोट कहां है कई से कोड में कौन सी प्रोश इडिंग होती है पास्को एक्ठ है तो अ छोड का सानर से कने का छोट होता है यहां पर लगबक 5-6 का लीकायабот कई सारी समच्य वाली कशिड़न नहीं है कुछ सरमाने वाली दिक्कत नहीं है कुछ लोग सर्माते हैं कि पुछने में बेजती हो जाएगा जैसे हमारे रोसन भाई है यह भी बहुत सर्माते थे जैसे कि आपने पूछा कि सुरू में इंकम का सुरोत क्या होता है तो मैं आपको बता दूँ कि वहले तो आप सिनियर केंडर में रहेंगे सबसे मस्ट है काम स चिकना अगर सिनियर आपको कुछ दे देते हैं खर्चा वर्चा आपका निकल जाता है या कुछ मिसलेनियस वर्क भी होता है जो जुनियर खुझ से असानी से करा सकता है केस तो सुरू में आपको कोई देगा नहीं क्योंकि जो है विश्वास सबसे पहले क्लाइंटों को ब देते हैं या मिसलेनियस वर्क से भी कुछ कमाई हो जाता है अपना सुरू का खर्चा निकलता है उसी तरह से कटिन प्रस्तिती थोड़ा से सामना करना पड़ सकता है आपको इसलिए आप घबड़ाईए मत